मेरा एक प्लांट है, बहुत हैवी डेंसिटी के साथ बढ़ रहा है। अब इसमें जो है अभी बर्ड्स आनी शुरू हुई हैं और इसी की ग्राफ्टिंग से मैंने कटिंग से जो है इस पौधे को लगाया था। आप देखेंगे इसमें भी बर्ड्स आनी शुरू हो गई हैं। अब इसको देखिएगा, ये इतनी तगड़ी फ्लावरिंग कर चुका है। ऐसा फर्टिलाइजर देंगे जो इमीडिएटली घुलनशील है और एकदम जाएगा तो इसकी जड़ों को नुकसान पहुँच सकता है। इसलिए हमेशा इसको स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर देने चाहिए। आप इसकी मिट्टी के सब दोस्त जो है बस एक ही प्रश्न पूछते हैं कि मेरा adenium फ्लावरिंग क्यों नहीं कर रहा। कोई ये नहीं पूछता कि उसकी जो है कितनी एज होनी चाहिए। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो पूछे जा सकते हैं, वो ना पूछ के बस एक ही प्रश्न पूछा जाता है कि मेरा adenium फ्लावरिंग नहीं कर रहा, क्यों नहीं कर रहा। अब दूर बैठ के बताना इतना आसान तो नहीं होता है, इसलिए जो है वीडियो देखें आप, अंत तक देखें, आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी दूँगा कि adenium को किस उम्र में जो है फ्लावरिंग करनी चाहिए और सीडलिंग से उगे हुए को कितने समय लगता है, अगर ग्राफ्टिंग की गई हो तो कितने समय लगता है, हर बारे में पूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। देखिए ये ग्राफ्टेड पौधे हैं सारे के सारे, तो इनका जो है रूट रॉट हो गया था, इनको हमने बचा लिया था और जो है तकरीबन डेढ़ महीने के अंदर अंदर ये फ्लावरिंग करने लगे हैं। तो इसमें जो है ग्राफ्टिंग क्यों की जाती है, सबसे पहले ये समझें। जब जब सीडलिंग जो है तकरीबन उसका साइज हो जाता है, मतलब गोलाई तो इसका जो है कोडेक्स तो इतना बड़ा नहीं होता है, लेकिन साइज इसका आ जाता है। तो इसको कट करके यहाँ पे ग्राफ्टिंग की गई है। देखिए ये ग्राफ्टिंग है, इसकी ग्राफ्टिंग यहाँ पे है, इसकी ग्राफ्टिंग यहाँ पे है। ग्राफ्टिंग करने का कारण ही यही होता है, दो रीजन होते हैं। एक तो जो इंग्लिश जो अफ्रीका वगैरह से आते हैं उनको जो है वहाँ का जो है क्लाइमेट अलग होता है, तो अगर हम इसको डायरेक्ट लगाएँगे तो ये इतनी जल्दी फ्लावरिंग नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ की मिट्टी और यहाँ का तापमान और यहाँ की जलवायु, ये सब चीजें जो है इसके ऊपर प्रभाव डालेंगी। तो इसलिए जो इंडियन जो हमारा पौधा होता है उसके ऊपर ग्राफ्टिंग कर दी जाती है, ताकि जड़ जो है वो इंडियन हो, मतलब भोजन लेने के लिए जो काम करे वो इंडियन जड़ करे, क्योंकि वो यहाँ के जलवायु, यहाँ के तापमान, यहाँ के टेम्परेचर, यहाँ के हर चीज से जो है वो जो है वाकिफ होती है और अच्छे से जो है उसमें चल सकती है। तो और लेकिन ऊपर जो है इसको ग्राफ्ट कर दिया जाता है कि भोजन इसको प्रोवाइड करे, तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करनी शुरू कर देता है। तो अब जो है ये तो एक हो गया कि भाई ये किस ढंग से जो है फ्लावरिंग करता है। तो एज जो है यहाँ पर मैटर नहीं कर रही है। आप देखें जरा, एज मैटर क्यों नहीं कर रही है, क्योंकि इसकी एज कम होते हुए भी इसका काम फ्लावरिंग करना नहीं रहा, इसका काम रहा खाली इसको भोजन प्रोवाइड करना। और क्योंकि ये यहाँ की जलवायु में परिपक्व है इसलिए इसको कोई समस्या नहीं आ रही है, ये खाली भोजन प्रोवाइड कर रहा है। और क्योंकि ये जो हमने ग्राफ्टिंग की है, ये पौधा जो था मैच्योर था, इसकी उम्र दो साल, चार साल, आठ साल, दस साल, बीस साल कुछ भी हो सकती है। तो जितना जब हम ग्राफ्टिंग करते हैं तो क्या होता है, कि जितनी, जिस पौधे से हम ग्राफ्टिंग करते हैं, उस पौधे की जितनी उम्र होती है तो ये समझता है कि मेरी उतनी उम्र है तो इसलिए ये फ्लावरिंग करने में बिल्कुल भी देरी नहीं लगाता और एकदम से फ्लावरिंग करने लगता है। तो ये तो इसका एक कारण हुआ। और दूसरा मैं आपको बताया तो सामान्यतः कोई भी जो हम, अगर आप सीड से जो है पौधा लगाएँगे, जो सीडलिंग्स होंगी, वो तकरीबन 9 से 12 महीने के अंदर फ्लावरिंग कर देती हैं। अब 9 से 12 महीने में फ्लावरिंग कर देती हैं तो वो तो बात रही सही, लेकिन वो कब करती हैं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है। जब यहाँ के तापमान का जो है बढ़ता है, जब मतलब जब आपका यहाँ का तापमान 30 के आसपास आ जाएगा या 26-28 के आसपास आ जाएगा, तो 30 के आसपास के तापमान में ये फ्लावरिंग करनी शुरू करता है। तो अगर वो समय निकल गया उस समय का और आपने उसको छाया में पड़े रहने दिया तो फिर फ्लावरिंग लेट हो जाएगी, फिर दोबारा जो है वो टाइम लेगा फ्लावरिंग करने में। तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं फ्लावरिंग के ध्यान करने वाले। मेरा एक प्लांट है, बहुत हैवी डेंसिटी के साथ बढ़ रहा है। अब इसमें जो है अभी बर्ड्स आनी शुरू हुई हैं और इसी की ग्राफ्टिंग से मैंने कटिंग से जो है इस पौधे को लगाया था। आप देखेंगे इसमें भी बर्ड्स आनी शुरू हो गई हैं। तो इसका मतलब हुआ जो इसका टाइम है उसी टाइम पे इसने फ्लावरिंग शुरू करी। ये बहुत ही सोचनीय, मतलब बहुत ही विचारणीय पॉइंट है ये कि जि, जिस समय ये फ्लावरिंग इसने शुरू करी, इसने बर्ड्स बनानी शुरू करी, ये देखिए और भी उसी वक्त इसने बर्ड्स बनानी शुरू करी। मतलब इसके जो तापमान का जो समय है, जो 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 तापमान इसको चाहिए वो औरों से डिफरेंट चाहिए। अब इसको देखिएगा, ये इतनी तगड़ी फ्लावरिंग कर चुका है। आप देखिए पूरे पूरे प्लांट के ऊपर इसमें टोपियारी बनी हुई है और ये टोपियारी में पूरे में जो है ये फ्लावरिंग कर चुका है। मतलब कुछ थोड़ी बहुत ही बर्ड्स हैं जो खिलनी बाकी हैं, ऑलमोस्ट जो है सारी बर्ड्स जो है इसकी खिल चुकी हैं और ये तकरीबन इसको खिले हुए जो है 20 से 25 दिन हो चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ इसने अभी बर्ड्स निकालनी शुरू करी हैं। तो ये तो वैसे अच्छी बात है कि कुछ पौधे लेट फ्लावरिंग करते हैं, कुछ थोड़ा जल्दी करते हैं, तो निश्चित समय का बताना जो है बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हाँ, हम उसके बारे में कुछ फर्टिलाइजर्स की बात करेंगे जिससे आप जान लेंगे कि अगर आप वो फर्टिलाइजर देंगे तो आप पौधे को जो है उत्तेजित करेंगे फूल देने के लिए। जबकि ये मेरा एक और पौधा है, इसकी फ्लावरिंग खत्म होने पे है। आप देखिएगा इसका कलर भी अलग है और इसमें हमने जो है एक डिजाइन क्रिएट किया था, इसने जो है फ्लावरिंग इसकी अब खत्म होने लगी है, थोड़ी जल्दी फूल इसके गिरे हैं। और दूसरा मैंने इसको छाया में रख दिया था, मैं घर नीचे ले गया था अपने, वहां पे इतनी धूप नहीं आ रही थी। तो तापमान का बहुत बड़ा रोल है इसके अंदर, हमें जो है इसके तापमान का ध्यान रखना जरूरी है। इसको 6 से 8 घंटे की फुल सनलाइट मिलना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसको फुल सनलाइट की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट है, तभी जो है आपके सारे पौधे जो है फ्लावरिंग करेंगे। एक पौधा ये देखिएगा, इसके जो है नीचे रूट रॉट हो गया था और हमने इसको बचाया था।
तो ये जो है फ्लावरिंग कर रहा है। अब क्योंकि इस पौधे को कटिंग से लगाया गया था तो उस पौधे की जो है, जो वो adenium की है, उसकी उम्र तकरीबन आठ से नौ साल है। तो ये जो हमारा इसकी जो शाखा थी, जो स्टेम थी, वो भी अपनी उम्र आठ से नौ साल समझेगी, जबकि वो जड़ें तो नहीं बना रही है, लेकिन उसकी उम्र भी आठ से नौ साल समझी जाएगी। किसी भी पौधे पे ग्राफ्टिंग करने का मूल उद्देश्य यही होता है कि हम उससे जल्दी से जल्दी फ्रूट या फिर flowers ले सकें। तो इसी वजह से जो है ग्राफ्टिंग की जाती है। नहीं तो आप जो है जैसे नींबू हो गया, संतरा हो गया, सब चीजें जो है आप बीज से लगा सकते हैं। वहीं जब आप ग्राफ्टिंग से लगाएँगे या कटिंग से लगाएँगे तो वो बहुत जल्दी जो है मैच्योर होएगा, क्योंकि वो समझता है कि मेरी उम्र इतनी है। जितने बड़े पौधे से उसकी कटिंग ली जाती है वो अपनी उम्र उतनी ही मानता है, और फिर वो जो है तेजी से उस उम्र का पार कर जाने के बाद में, क्योंकि उसको लगता है कि मेरी उम्र इससे ज्यादा है, और वो फ्लावरिंग करता है। वहीं जब आप सीड से लगाते हैं तो तकरीबन उससे नौ से बारह महीने लग सकते हैं। दूसरा, अब आप बात कर लेते हैं थोड़ी सी जल्दी से फर्टिलाइजर की। आपको देखिए, जब जब तक सीडलिंग आपकी एक महीने की ना हो जाए तब तक आपको मतलब जो आपने मिट्टी बना ली उसके बाद में आपको महीने तक ज्यादा फर्टिलाइजर नहीं देना चाहिए, और अगर दें भी तो वर्मी कंपोस्ट इस टाइप की चीज दें और साथ में फंगिसाइड डालते रहें। लेकिन जैसे वो आप उसको शिफ्ट करेंगे महीने डेढ़ महीने के बाद में जब आप उसे शिफ्ट करें तो अच्छी सी उसके अंदर कंपोस्ट मिला के जो है उसको फर्टिलाइज करना चाहिए। जब तक पौधा जो है दो से तीन साल का ना हो जाए उसको कभी भी केमिकली फर्टिलाइजर नहीं, नहीं देने चाहिए। केमिकली फर्टिलाइज करने से जो है उसकी एजिंग भी कम होती है और उसमें जो शक्ति होती है, जो पावर होती है, वो कम हो जाती है और वो जल्दी बीमार होता है। तो इसलिए कोशिश करें कि आप इसको जो है ऑर्गेनिक दें, और मतलब है जब तक वो बड़ा हो जाएगा फिर कोई इतनी परेशानी नहीं आती है। जैसे अब ये पौधा जो है बड़ा हो चुका है, ये तकरीबन साढ़े चार फुट का जो है ट्री बन चुका है, और इसकी हाइट वैसे जो है मानी गई है कि छह से आठ फुट तक जा सकती है। इसलिए हम इसके ऊपर टोपियारी बन, बनाते हुए चल रहे हैं ताकि हमको जो है हमारी रीच में ही flowers दिखाई दें, क्योंकि ऊपर देखिएगा ऊपर फूल बहुत कम खिलते हैं। ये देखिएगा ऊपर खाली पांच सात फूल खिले हैं, जबकि जहां हमने टोपियारी बनाई है वहां बहुत ज्यादा फूल खिल गए हैं। तो इसको जो है आप केमिकली फर्टिलाइज कर सकते हैं। तो इसमें आप जो है दस से बारह दाने सिंगल सुपर फास्फेट के हर महीने दे सकते हैं, क्योंकि सिंगल सुपर फास्फेट जो है बहुत स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर है, इसलिए उसको देने का बहुत फायदा होता है। कि ऐसा फर्टिलाइजर देंगे जो इमीडिएटली घुलनशील है और एकदम जाएगा तो इसकी जड़ों को नुकसान पहुंच सकता है। इसलिए हमेशा इसको स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर देने चाहिए। आप इसकी मिट्टी के अंदर बोन मिल भी डाल सकते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है बोन मिल से परहेज करते हैं तो वो सिंगल सुपर फास्फेट इसको दे सकते हैं। तो फॉस्फेट की ज्यादा जरूरत होती है इसको, क्योंकि फॉस्फेट से जो है जड़ों का विकास होता है, और जब जड़ें जितनी ज्यादा बढ़ेंगी उतनी ज्यादा वो जो है शक्ति पौधे को देंगी और पौधा जो है फ्लावरिंग करेगा। Happy gardening.